यह हैं ही माचल परदेश का सोलन इलाका जहां मश्रूम की खेती से लोग काफी मुनाफ़ा कमा रहे हैं आए का पक्का और बेहतर बिकल्ब होने के कारण छोटे और बड़े किसानों ने मश्रूम की खेती करने में रुची दिखाना भी शुरू कर दिया है किसानों का कहना है कि मश्रूम की खेती में राज्य सरकार भी उनकी काफी मदद कर रही है सबसे अच्छा यह रहता है कि अगर मुश्रूम लगाई जाए अपने घर में लगाई है कोई इसमें जादा आपको कुछ प्रॉबलम नहीं आती है सरकार की पूरी मदद मिलती है यहां चंबा घाट में जो डॉक्टर्स बैठते हैं यह लोग आपकी पूरी मदद करते है एक तो इससे जो युवा है हमारे उनको काफी अच्छी एक इंकम का सोर्स ड्वल्प हो जाता है पिछले तीन सालों में मश्रूम के उत्पादन में काफी बढ़ोतरी हुई है और इसकी खेती से मिलने वाले लाब की वज़ज़ से कई किसान मश्रूम की खेती कर रहे हैं अगर देखा जाये तो सोलन का जो नाम है वो मुश्रूम सिटी जो है वो पूरा वर्ल्ड सोलन को मुश्रूम सिटी के नाम से जामता है यहाँ पे अभी कुछ सालों में जो है जो युवा है वो काफी जो है वो मुश्रूम की खेती की और बड़े हैं जिन्होंने काफी बड़े लेवल पे अब मुश्रूम लगानी शुरू कर दिया और साथ में कुछ जो गाउं में रहते हैं जो गरीब लोग हैं वो लोग भी अब जो हैं मुश्रूम की खेती कर रहे हैं ताकि एक इंकम का सोर्स उनका ड्वैल्प हो मुश्रूम उत्पादन सबसे पहले जम्मू कश्पीर के उत्री शेत्र और हिमाचल प्रदेश में शुरू किया गया हिमाचल प्रदेश के सोलन, शिमला, कुलू और सिर्मौर में मुख्य रूप से मुश्रूम का उत्पादन किया जा रहा है Bureau Report, DD News